क्या आप जानते हैं जल्दी से पतले होने के लिए सोने से पहले दूद में क्या मिला कर पीएं? यह दूद अनेक गुणों के साथ वजन कम करने की प्रक्रिया को बढ़ाता है इसमें थर्मोजेनिक प्रोपर्टीज होती हैं जो शारेरिक मेटाबॉलिज्म को तेज कर देता है इस दूद में प्रोटीन, कैल्शियम और विटामिन A, विटामिन D जैसे पोशक तत्व मौझूद होते हैं जो वजन कंट्रोल करने में मददगार साबित होते हैं जी हां हम बात कर रहे हैं हल्दी वाले दूद की, हल्दी वाला दूद शारेरिक सिहत के लिए फरदान माना जाता है, इम्मुनिटी बूस्टर कहा जाता है, पाचन तंतर में सुधार लाता है हल्दी में डायेटरी फाइबर्स होते हैं जो फैट कम कर वजन बढ़ने नहीं देते, हल्दी में एंटी सेक्टिक और एंटी बैक्टिरियल गुन होते हैं, हल्दी में अमीनो एसेड होता है, जो अच्छी मीन लेने में सायक होता है इसमें मौजूद केलशियम, हड़ियां मजबूत बनाता है, हल्दी कैलोरी को भी तेजी से बर्ण करता है, या ब्लट सर्कुलेशन को नियंतरित करता है इसे अल्टरनेटिव मेडिसिन भी कहा जाता है, इसके इस्तमाल से कई बिमारियां दोर होती हैं, जैसे सर्दी, जुकाम, शारिरिक दर्द, त्वचा में निखार, ये सब आसानी से हो जाता है हल्दी वाला दूट ठंड के मौसम में वर्दान है, हल्दी फैट्स बर्ण कर वजन कम करता है आईए अब आपको बताते हैं कि हल्दी वाला दूट कैसे बनाना है कच्ची हल्दी का उप्योग सबसे गुणकारी माना जाता है सबसे पहले कच्ची हल्दी को बारी कूट लें फिर एक बरतन में एक कप दूद गरम करें और एक कप पानी में बारी कटीवी हल्दी डाल कर 10-15 मिनट उबाल लें जब पानी बिल्कुल थोड़ा सा रह जाए तो इसके अंदर गरम कियावा दूद मिला लें फिर इसे एक बार उबाल लें थोड़ा ठंडा करके गुनगुना इस्तमाल करना चाहिए अगर हल्दी पाउडर के रूप में उपलब्ध है तो एक गिलास दूद में दो चुटके हल्दी और थोड़ा सा केसर डाल कर एक दो मिनट उबाल कर थोड़ा ठंडा करके इसका इस्तमाल करना चाहिए जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें साथ ही D5 चैनल हिंदी सब्सक्राइब करना ना भूलें ऐसी ही और जानकारी के लिए बने रहे D5 चैनल हिंदी के साथ